Namaskar doston, Swagat hai aap sabhi ka aapke hamare YouTube channel farming simulator YouTube channel पर। मैं किसान दोस्त mukesh yadav आप सभी दर्शक एवं किसान sathiyon को एक बार फिर नमस्कार करता हूं। दोस्तों, आज के वीडियो में बात करने वाले हैं अब प्याज के भाव में जो है तेज़ी आने की संभावना बन चुकी है और रुला सकता है प्याज। जहां दोस्तों बारिश और ओलावृष्टि से जहां किसानों की फसल ने जो है फिर से किसानों को रुलाया है और वही प्याज अब जो है आम जनता को भी रुलाने वाला है। दोस्तों, बात करने वाले हैं आने वाले दिनों में प्याज के भाव में भयंकर तेजी की। इसी के साथ बात होगी दोस्तों आयात निर्यात की और साथ में बात होगी दोस्तों अगेती एवं पिछेती फसल प्याज की। तो दोस्तों, जो भी भाई चैनल को पहली बार देख रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, पास आई घंटी को दबा ले ताकि दोस्तों आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको समय समय पर प्राप्त हो सके। तो बात कर लेते हैं दोस्तों प्याज में आने वाली तेज़ी के बारे में। दोस्तों, जहां प्याज की फसल कई राज्यों में लगाई जाती है, ऐसे में दोस्तों खरीफ सीजन की फसल की अगर बात करूं तो महाराष्ट्र सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है। वहीं दूसरे नंबर पर जो है राजस्थान की अगर बात करें दोस्तों तो अलवर ज़िले में जो है खरीफ फसल लगाई जाती है प्याज की। वहीं दोस्तों तीसरे नंबर पर जो है पछेती फसल की बात करूँ तो मध्य प्रदेश तीसरे नंबर पर आता है। दोस्तों ऐसे में कहीं ना कहीं जहां पर पिछले मौसम की अगर बात करूँ दोस्तों तो महाराष्ट्र के जो किसान थे उनकी कमर जो है बाढ़ और बारिश ने तोड़ी थी। वहीं दोस्तों अक्टूबर में काफ़ी बारिश होने की वजह से अलवर एवं महाराष्ट्र में जो है नासिक ज़िले में काफ़ी नुकसान जो है फसल को हुआ था। वहीं दोस्तों उत्पादन काफ़ी कम निकलने की वजह से जो है किसानों की फसल काफ़ी ही कम निकली थी। दोस्तों ऐसे में कहीं ना कहीं महाराष्ट्र और अलवर ज़िले की जो है प्याज अब जो है करीब करीब समाप्त होती हुई दिखाई दे रही है। वहीं दोस्तों बात कर लूँ पछेती फसल की तो पछेती फसल मध्य प्रदेश में जो है नासिक प्याज की लगाई गई थी। दोस्तों इन दिनों हुई बारिश ने फसल को जो है काफ़ी प्रभावित किया है। दोस्तों ओलावृष्टि और बारिश से जो है मध्य प्रदेश की पछेती नासिक फसल जो है बर्बाद होती हुई दिखाई दे रही है। दोस्तों बारिश और ओलावृष्टि की वजह से जो प्याज की जो फसल थी वह सड़ने लगी है, खेतों में पड़ी है। दोस्तों सिर्फ किसानों के सामने सिर्फ अपनी फसल को देखकर रोने के अलावा दूसरा कोई चांस दिखाई नहीं दे रहा है। दोस्तों इसी वजह से जो है कहीं ना कहीं प्याज के भाव में आने वाले दिनों में जो है आग लगने वाली है। दोस्तों बात कर लें अगर प्याज मंडियों की तो दोस्तों प्याज मंडियों में वैसे ही जो है आवक कंट्रोल में दिखती हुई दिखाई दे रही थी। ऐसे में दोस्तों ऊपर से बाढ़ और ओलावृष्टि से बारिश से दोस्तों बारिश और ओलावृष्टि से जो कहीं ना कहीं फसल को काफ़ी अच्छा जो है खासा नुकसान पहुंचा है। दोस्तों ऐसे में किसानों के पास सिर्फ सिर पे हाथ रखने के अलावा दूसरा कोई चारा ही नहीं है। दोस्तों प्याज जो है अभी किसानों को रुला रहा है और आने वाले दिनों में आम जनता को भी जो है प्याज रुलाने की जो है कोशिश करेगा। दोस्तों मंडियों की अगर बात करें तो 20 से 30 रुपये प्रति किलो अभी जो है नासिक प्याज जो बेस्ट बिक रहा था, वह दोस्तों आने वाले दिनों में 50-60 रुपये की जो है तेज़ी के साथ बिकने को तैयार हो जाएगा। दोस्तों बात कर लूँ तीसरे नंबर के कारण की, तो दोस्तों कारण यह भी है कि दोस्तों भारत से जो है काफ़ी मात्रा में एक्सपोर्ट जो है पाक दूसरे देशों ने जो है मांगा है। दोस्तों बांग्लादेश, म्यांमार और अन्य देशों ने जो है एक्सपोर्ट की मांग की है। तो दोस्तों भारत से काफ़ी मात्रा में प्याज की जो है केंद्र सरकार ने भी जो है मंजूरी दे दी है। तो दोस्तों भारत से काफ़ी मात्रा में प्याज जो है एक्सपोर्ट होने वाला है। दोस्तों ऐसे में मांग डिमांड और बढ़ेगी और प्याज की जो है कमी देश में देखने को मिलेगी। यही कारण है दोस्तों कि प्याज के भाव में आग लगने वाली है, यानी कि और रुलाएगा आम जनता को प्याज। दोस्तों बात कर लूँ पछेती फसल की, तो पछेती फसल दोस्तों एमपी में जो है गर्मी की फसल जो है अब जो है जनवरी में लगाई जा रही है, क्योंकि दोस्तों जनवरी में लगाने का कारण यही है कि बारिश बारिश की वजह से जो है कहीं ना कहीं जो है लेट हो चुकी है और अब जो है यह फसल जो है दोस्तों मार्च अप्रैल में जो है निकलने वाली है। लेकिन दोस्तों इससे पहले अभी किसी भी राज्य से जो फसल काफ़ी मात्रा में निकलने वाली नहीं है। तो दोस्तों मेन कारण यही है कि आने वाले दिनों में प्याज में तेज़ी ही तेज़ी देखने को मिल सकती है। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और अपने किसान साथियों के साथ वीडियो को ज़रूर शेयर करें। इसी के साथ जय जवान जय किसान, मिलता हूँ अगले नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।